जय हिंद। Abhyasonlineclass के इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। आज की इस नए वीडियो में दोस्तों हम स्टार्ट कर रहे हैं प्री बीएड, प्री डीएलएड और साथ ही साथ दोस्तों प्री बीएससी बीएड और प्री बीए बीएड का सिलेबस के अकॉर्डिंग क्लासेस। तो हमारा आज का पहला क्लास है दोस्तों हिंदी सब्जेक्ट से रिलेटेड, जिसमें हम बात करने वाले हैं अनेक शब्द के लिए एक शब्द। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, वीडियो पर बने रहिए, शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। और इसके अलावा और कोई भी कॉम्पिटिशन की प्रिपरेशन कर रहे हैं उसमें भी आपका ये वीडियो काम आने वाला है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों एक शब्द के लिए जो है हम देखने वाले हैं, जो कट, आपको कठिन लग रहा है आप उसको थोड़ा सा अपने कॉपी में लिख सकते हैं ताकि आपको वो लंबे समय तक याद रहे। ठीक है, तो चलिए देखते हैं दोस्तों। आवश्यकता से अधिक वर्षा, तो ऐसा क्षेत्र जहां पास आवश्यकता से अधिक वर्षा होता है उसे कहा जाता है दोस्तों अतिवृष्टि क्षेत्र। अगर मैं बात करूं छत्तीसगढ़ में, तो छत्तीसगढ़ का वह क्षेत्र जहां पास वर्षा जो है सामान्य 200 सेंटीमीटर से अधिक होता है वो कौन सा क्षेत्र है? तो वो है दोस्तों अभुजमाड़ का क्षेत्र, जहां छत्तीसगढ़ का सर्वाधिक वर्षा होता है। अगर मैं बोलूँ छत्तीसगढ़ का मानसिंह राम किसे कहा जाता है, तो वो अभुजमाड़ का क्षेत्र है। ठीक है, तो आवश्यकता से अधिक वर्षा वाला क्षेत्र क्या कहलाता है? अतिवृष्टि कहलाता है। ठीक है, और जहाँ पास बहुत ही कम वर्षा होता है उसको क्या कहा जाता है? छायावृष्टि कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है इसमें आत्मा, ईश्वर, धर्म, दर्शन में रुचि रखने वाला। तो भाई जो ईश्वर को मानता है तो वो क्या कहलाएगा उसमें? आध्यात्मिक, मतलब ईश्वर को मानने वाला आस्तिक कहलाएगा, लेकिन उसमें रुचि रखने वाला क्या कहलाएगा? आध्यात्मिक कहलाएगा। अगला है आगे आगे चलने वाला, तो आगे आगे चलने वाला अग्रज, मतलब इसके अलावा और होता है दोस्तों अग्रज किसको कहते हैं? अब बड़े भैया जो होते हैं, बड़े भाई, उसको भी अग्रज के नाम से जाना जाता है, और जो छोटे भाई होते हैं उसको अनुज के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट है आलोचना के योग्य, उसको कहा जाता है आलोच्य। आवश्यक होने वाला वो होगा अवश्यभामी। ठीक है, अतिथि सत्कार की जो भावना होती है उसे कहा जाता है आतिथ्य। अत्याचार करने वाला क्या होता है दोस्तों? आतताई। ठीक है, आप इसको याद रखिए, थोड़ा सा कठिन वर्ड आपको लग सकता है। अत्याचार करने वाला अत्याचारी होगा। ठीक है, तो इसको अत्याचारी ना कह करके क्या कहा जाता है? आतताई के नाम से जाना जाता है। धर, सॉरी अर्थ या धन से संबंधित उसे कहा जाता है आर्थिक। ठीक है, अन्य से संबंध न रखने वाला क्या कहा जाता है? अनन्य। ठीक है, मतलब वो सिर्फ एक ही व्यक्ति का जो है अगर भक्त है तो जैसे सुना होगा आपने अनन्य भक्त, मैं आपका अनन्य भक्त हूँ, मतलब आपके अलावा मैं और किसी का भक्ति नहीं करता, तो आपका मैं एक अनन्य भक्त हूँ। तो एक व्यक्ति के अलावा दूसरे को इससे संबंध ना रखना क्या कहलाता है? अनन्य कहलाता है। अल्प भोजन करने वाला अल्पाहारी। ठीक है, आपको पता होगा आग सॉरी आगे होने वाला क्या हो जाएगा? भावी। ठीक है, अनुचित बात करने के लिए आग्रह करना क्या हो जाएगा, क्या कहलाएगा? दुराग्रह कहलाएगा। आकाश या गगन चूमने वाला क्या कहलाएगा? गगनचुंबी। ठीक है, अच्छे कुल में उत्पन्न होने वाला कुलीन, जिसको इंग्लिश में नोबेल के नाम से जानते हैं। ठीक है, अधिक खर्च करने वाला व्यक्ति क्या कहलाता है? खर्चीला। ठीक है, अपना ही स्वार्थ देखने वाला स्वार्थी भी कहते हैं और खुदगर्ज भी कहते हैं। ठीक है, आरोप के बदले में किया गया आरोप क्या कहलाएगा? प्रत्यारोप, मतलब कहीं ना कहीं बदला की भावना रहता है, ठीक है। प्रत्यारोप मतलब कोई व्यक्ति एक रूप दूसरे के ऊपर आरोप लगा रहा है तो दूसरा भी क्या करेगा, उसके ऊपर जो है उसकी पुरानी गलतियों को निकाल के आरोप लगाता है, तो क्या कहलाएगा? वो प्रत्यारोप कहलाएगा। नेक्स्ट है अत्यंत रूपवान मतलब रूपसी, ठीक है, अपनी इच्छा अनुसार आचरण करने वाला, स्वेच्छाचारी, ठीक है, अपने अनुसार चलना, इधर जहाँ जाना है वहाँ अपने अनुसार क्या करना, विचरण करना, स्वेच्छाचारी कहलाता है। अपनी बुद्धि वाला मतलब क्या कहलाएगा? सुबुद्धि। अच्छा बोलने वाला, सुवक्ता, ठीक है, अच्छे आचरण करने वाला क्या कहलाएगा? सदाचारी कहलाएगा। आदरपूर्वक सिर पर धारण किए जाने वाला या मानने वाला योग्य या वो क्या कहलाएगा? शिरोधार्य, मतलब आदरपूर्वक जो सिर पर धारण करता है वो क्या कहलाएगा? शिरोधार्य, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट, अनिष्ट की कामना के उद्देश्य से किया गया कथन, तो वो क्या कहलाएगा दोस्तों? अनिष्ट की कामना से किया गया मतलब कथन मतलब क्या कहलाएगा? वो श्राप, ठीक है। तो कोई व्यक्ति क्या कहता है, किसी कारणवश दूसरे को अनिष्ट के रूप में कुछ उसके लिए कामना कर देता है गलत तरीके से, ठीक है, तो वो क्या कहलाएगा? श्राप के रूप में जाना जाता है, ठीक है। अरुणोदय से पूर्व का समय, तो उसको कहा जाता है दोस्तों उषा काल कहा जाता है, ठीक है। शाम का समय क्या कहलाता है? संध्या कहलाता है। और जिस समय शाम के पहले का जो समय रहता है उसको क्या कहला जाता है? गोरदोलू बेला, ठीक है, कहलाता है। और उसी तरीके से दोस्तों प्रभात का भी आपको देखा होगा, भोर का समय, ये सबको क्या कहलाता है? समय के बारे में से एक प्रश्न पूछता ही है, ठीक है। इसमें तो नहीं लेकिन कंपटीशन एग्जाम में ज़रूर पूछता है। नेक्स्ट है अपनी इच्छा या रुचि से किया जाने वाला चयन क्या कहलाता है? वर्ण कहलाता है। बहुत बढ़ा चढ़ा कर कही गई बात क्या कहलाता है? अत्युक्ति कहलाता है, ठीक है, या फिर अतिशयोक्ति भी कह सकते हैं इसके जगह, ठीक है। बहुत कम बोलने वाला क्या कहलाता है? अल्पभाषी, ठीक है। और जो अधिक बोलने वाला क्या कहलाता है? वाचाल कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट है बहुत दूर तक ना देखने वाला या ना सोचने वाला, तो क्या कहलाता है? अदूरदर्शी। और जो दूर तक देख लेता है, दूर तक सोच लेता है, उसे क्या कहता है? कहते हैं दूरदर्शी कहते हैं, ठीक है। बेचैनी का जो भाव होता है उसे क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? अकुलाहट, ठीक है। बिना पलक गिराए तो अपलक, मतलब कोई ऐसे हैं पलक नहीं झपकते, टकटकी लगा देखते हैं, तो ये क्या कहलाता है आपका? अपलक कहलाएगा। नेक्स्ट है बिना पल के गिराए देखना, तो ये क्या हो जाएगा? अनिमेष। तो देखिए बिना पलक गिराए को क्या कहेंगे? अपलक। बिना पलक गिराए देखना, अब सिर्फ है ना, तो इसमें दोनों में अंतर है, तो इसमें क्या हो जाएगा आपका? अनिमेष, ठीक है। बिना वेतन के काम करना अवैतनिक या मान सेवा या फिर मानव सेवा भी बोल सकते हैं आप। बिना प्रयास के मतलब अनायास, मतलब बिना प्रयास के आपको मिल रहा है मतलब अनायास। बहुत सी भाषाएं जानने वाला बहुभाषाविद, ठीक है। बहुत से लोगों की एक राय, तो उसको कहते हैं दोस्तों बहुछुत, ठीक है।
बहुत जानने वाला बहुज्ञ या फिर ज्ञानी भी बोल सकते हैं आप इसमें। बहुत अधिक बोलने वाला तो बातुनी, ठीक है। बहुत सी भाषाओं को जानने वाला बहुभाषाविद, हमने थोड़ी देर पहले अभी देखा यहाँ पास, ठीक है। उसी तरीके से बाधा डालने वाला व्यक्ति क्या कहलाएगा? बाधक, ठीक है। बाहरी प्रमाण जो होता है उसे क्या कहते हैं? बाह्य साक्ष्य के नाम से जानते हैं। बिल्कुल तीतर बितर हो जाना मतलब तीतर बितर मतलब फैल जाना, तो वो क्या होगा? छिन्न भिन्न होना, ठीक है। नेक्स्ट है बुरे आचरण वाला, तो क्या हो जाएगा इसमें? दुराचारी। बेटी का बेटा मतलब आपका बेटी है और उसका कोई बेटा है तो वो आपके लिए क्या होगा? नाती, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों? दौहित्र के नाम से जानते हैं शॉर्ट में, ठीक है। आ, उसी तरीके से दोस्तों बेमतलब का खर्च करने वाला फिजूल खर्ची, सिंपल सा है। बेमतलब का असंगत मतलब फालतू और व्यर्थ, बेमतलब का किसी से असंगति कर रहे हैं तो वो क्या कहलाएगा आपका? यहाँ पर ये आ को हटा देना, बेमतलब का संगत तो क्या हो जाएगा? फालतू या व्यर्थ, ठीक है। नेक्स्ट है बहुत तेज वायु, जिसको क्या कहते हैं दोस्तों? झांझ, जो खास करके गर्मियों में चलता है उसको क्या कहते हैं दोस्तों? लू कहते हैं। छत्तीसगढ़ी में झांझ के नाम से भी आपने देखा होगा। तो, तो झंझा जो है दोस्तों ये बहुत तेज जो चलता है उसको भी कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है बिना खिला फूल को क्या कहते हैं? कली कहते हैं। जब पूरी तरीके से फूल जाता है तब उसको फूल कहते हैं, ठीक है। बहुत अधिक बेचैन जो होता है उसको क्या कहते हैं? क्षुब्ध। थोड़ी देर पहले हमने और देखा था इसको। बड़े को छोटा करना मतलब क्या कहलाएगा आपका? लघुकरण कहलाएगा, ठीक है। बड़ा है उसको छोटे कर देंगे तो लघुकरण कहलाएगा, ठीक है। और छोटे को बड़े करेंगे तो सारांश कहलाएगा, ठीक है, या फिर संक्षिप्त कहलाएगा, ठीक है। उसी तरीके से बहुत बोलने वाला क्या कहलाता है? वाचाल या फिर दोस्तों मुखर। बिना किसी दोष का तो वो क्या कहलाएगा आपका? निर्दोष। बिना पल के झुकाए देखना निर्मिष्ट या फिर एकटक। थोड़ी देर पहले हमने देखा बच्चा जनने वाली स्त्री को क्या कहते हैं? प्रसूता, है ना, जिसका डिलीवरी हुआ रहता है तो वो क्या कहलाता है? प्रसूता। तो बिना किसी संकोच या भय की करने वाला कार्य तो क्या कहलाएगा? स्पष्टवादी, मतलब किसी भय नहीं है, किसी का डर नहीं है तो स्पष्टवादी है, ठीक है। बहुत बोलने वाला वाचाल, बिक्री करने वाला विक्रेता, और जो खरीदने वाला होता है वो क्या होता है? क्रेता कहलाता है, ठीक है। बाल्यावस्था और युवावस्था के बीच का समय क्या कहलाता है दोस्तों? वयः संधि कहलाता है, ठीक है। बिना पत्नी के तो वो क्या कहलाता है? विपत्निक, ठीक है। भीख मांगने के लिए घूमना तो वो क्या कहलाएगा आपका? भिक्षाटन या फिर भिखारी भी बोल सकते हैं, लेकिन घूमना मतलब कहीं ना कहीं भिक्षा के लिए भ्रमण करना तो वो भिक्षाटन कहलाएगा, ठीक है। भाषा से संबंधित तो वो क्या कहलाएगा आपका? भाषिक या भाषाई। उसी तरीके से भाई भाई जैसा व्यवहार तो भाईचारा, ठीक है। भोग करने वाला क्या कहलाएगा? भोक्ता। भोग के जो योग्य रहेगा उसके भोग्य कहेंगे। भाग्य का उदय जो होगा उसको भाग्योदय कहेंगे, ठीक है। भुजा के सहारे चलने वाला, ठीक है, तो भुजा के सहारे चलने वाला भुजंग या इस तरीके से भुजंग, तो आप देख सकते हैं इसमें दोनों तरीके का भुजंग देखने को मिल रहा है। भूतों का जो ईश्वर होता है उसको भूतेश या फिर भूतेश्वर भी कहते हैं।
भूगोल से संबंधित जो होता है उसको भौगोलिक कहते हैं। भाग्य या संयोग से संबंधित होता है उसको दैविक कहते हैं, ठीक है। हमने कहते हैं बहुत सारे ऐसे चीज़ हैं, ये तो भाग्य के ऊपर छोड़ देते हैं, मात्र एक संयोग था, लेकिन ऐसे कुछ अनहोनी जैसे हो जाता है तो हम लोग उसको क्या कहते हैं, दैवी शक्ति के रूप में मान लेते हैं, तो वो क्या कहलाएगा आपका, दैविक। नेक्स्ट है भौतिक सुख सुविधा से युक्त जो होगा उसको क्या कहेंगे, ऐश्वर्यशाली, ठीक है। उसी तरीके से भूखे रहकर भी मस्त रहना क्या कहलाएगा आपका, फाका मस्ती कहलाएगा, ठीक है। भलाई करने वाला क्या कहलाएगा आपका, हितैषी कहलाएगा। भलाई के बदले में की गई भलाई तो वो क्या कहलाएगा, प्रत्योपकार। भाई आपने मेरी मदद की, मैंने आपकी मदद की, तो ये क्या कहलाएगा आपका, प्रत्योपकार कहलाएगा, ठीक है। और आरोप के ऊपर आरोप लगाने वाला, आरोप के बदले आरोप लगाने वाला वो क्या कहलाएगा, प्रत्यारोप कहलाएगा, ठीक है। तो इसी तरीके से इसमें क्या है, प्रत्योपकार है, ठीक है। वात, पित्त और कफ जो रहता है उसको क्या कहते हैं दोस्तों, जब वात भी रोग है, पित्त रोग भी है, कफ रोग भी है, तो उसको क्या कहते हैं, त्रिदोष के नाम से जानते हैं, ठीक है। भौहों के बीच का ऊपरी भाग जो होता है वो क्या कहता है, त्रिकुटी। जैसे क्या होगा, ये आँख हो गया, ठीक है, ये आँख हो गया, उसका बीच वाला भाव का हिस्सा जो रहता है इसको क्या कहते हैं, जहाँ पास लड़कियाँ बिंदु लगाती है, बिंदी लगाती हैं, तो त्रिकुटी कहलाता है, ठीक है। भूत, भविष्य और वर्तमान का ज्ञान रखने वाला क्या कहलाएगा, त्रिकालदर्शी कहलाएगा, ठीक है। विज्ञान जानने वाला क्या कहलाएगा, वैज्ञानिक कहलाएगा। चक्षु से प्राप्त ज्ञान तो वो क्या कहलाएगा, चाक्षुष, ठीक है। चित्र खींचना मतलब चित्रण करना, ठीक है, चाहे वो आप हाथ से स्केच करेंगे तो आपको पता है चित्र बनाना, ठीक है। चंद्र है चूड़ा पर जिसके, मतलब चंद्रचूड़, मतलब जिसके चंद, मतलब चंद्रचूड़, आप आसानी से समझ गए होंगे, जिसके सिर पर चांद धारण किया हो तो वो कौन है, शंकर। शॉर्ट में पूछा गया है। चंचल होने का जो भाव है वो क्या कहलाता है आपका, चांचल्य। चपलता का भाव जो होता है चापल्य। चरित्र की उच्चता वो क्या कहलाता है आपका, चारित्रीय। चैतन्य स्वरूप की माया वो क्या कहला आपका, आ, जो हो जाएगा वो क्या कहलाएगा दोस्तों, चिदिलाश, ठीक है। तो आप इसमें देखिए यहाँ से प्रश्न पूछा जा चुका है, तो इनमें जितना भी मैंने बताया है इंपॉर्टेंट है दोस्तों, वन वर्ड है। अगर आपके पास जितनी भी बुक हैं हिंदी के रिलेटेड और वहाँ से क्वेश्चन अगर आप पढ़ रहे हैं, इसका प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो जितना ज़्यादा से ज़्यादा आप दोस्तों पढ़ेंगे इसको, जब भी आप खाली समय रहता है पाँच मिनट दस मिनट, तो आप अपना उस आप किताब को निकालिए, रिविज़न करते जाइए, ठीक है। क्योंकि यहाँ से प्रश्न फंस जाता है तो कहीं, क्योंकि कहीं से भी क्वेश्चन इसमें पूछ सकता है, प्रश्न आपका बनना चाहिए, ठीक है। तो वीडियो कैसा लगा, वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए और चैनल के साथ बिल्कुल जुड़े रहिए। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आता है जरूर ऑन कर लीजिए, ठीक है। और इसके लिए कौन सा बुक बेस्ट होगा दोस्तों, मैंने नीचे लिंक का डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, देख लीजिएगा। प्लेलिस्ट बना हुआ दोस्तों pre B Ed pre D El Ed preparation के लिए, बहुत सारे क्लासेस पहले का भी डाला हुआ है, उसको देख लीजिएगा। old question पेपर भी डाला हुआ है, उसको भी देख लीजिएगा, ताकि आपका प्रिपरेशन अच्छे से हो सके, आपको देख सकें कि पेपर किस तरीके से पूछा जाता है। बहुत सारे क्वेश्चन जो है आपको पीडीएफ में भी मिल जाएगा। मेरे टेलीग्राम चैनल Abhyasonlineclass में आप जो है ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पास पीडीएफ मैंने पहले से ही डाल रखा है, तो आप उसको देख लीजिएगा, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है। और वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों ज़रूर लाइक कर दीजिए, और जो चीज़ समझ नहीं आ रहा है नीचे कमेंट बॉक्स खाली है, बिल्कुल पूछ सकते हैं आप दोस्तों। कोई भी डाउट हो तो अब लगातार कंटिन्यू मैं क्लास लूँगा, तो बिल्कुल चैनल के साथ जुड़े रहिए, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में नए जानकारी के साथ, तो मुझे दीजिए इजाज़त, टेक केयर, ऑल द बेस्ट, जय हिंद।